वाहिगुरु जी का खालसा, श्री वाहिगुरु जी की फतेह। Welcome back to mister Singh channel. So आज की वीडियो के अंदर हम बात करेंगे Bulgaria कंट्री के बारे में। Bulgaria कंट्री कैसी है, वहाँ का Work permit कैसे मिलता है, कौन कौन से काम वहाँ पर अवेलेबल हैं, सैलरी कितनी है, हमें वहाँ पर जाना चाहिए या नहीं जाना चाहिए, फ्यूचर है वहाँ पर या नहीं है। ये बहुत सारे कॉमन क्वेश्चन हैं आप लोगों के जो इस वीडियो के अंदर मैं कंप्लीट करने वाला हूँ ताकि आपको एक अच्छी इन्फॉर्मेशन मिल पाए इस वीडियो के थ्रू। सो चलते हैं, वीडियो को शुरू करते हैं। Bulgaria, रोमानिया, Croatia और साइप्रस, ये चार कंट्री बहुत छोटे लेवल की कंट्रीज हैं एंड ये तीन कंट्रीज रोमानिया, Bulgaria और Croatia, ये Balkan country plus European countries हैं। साइप्रस सिर्फ यूरोपियन कंट्रीज है, राइट। बट Croatia आप लोगों को मालूम है कि ऑलरेडी शेंगन जोन का पार्ट बन चुका है, वहां की जो इकोनॉमी है धीरे धीरे वो भी ग्रो होने शुरू हो चुकी है वहां पर, राइट। बट अब बात करें रोमानिया और Bulgaria की, ये कंट्री अभी शेंगन का पार्ट नहीं बनी, ये सिर्फ बाल्कन कंट्री और यूरोपियन कंट्री है। यहाँ की जो फाइनेंशियल स्टेटस है बहुत ज़्यादा कम है, इलीगल माइग्रेंट होने के कारण मतलब ये दोनों कंट्री शेंगन जोन का पार्ट नहीं बने और साइप्रस भी इसी कारण भी जो है शेंगन जोन का पार्ट नहीं बने। बट नॉर्मली हम बात करेंगे Bulgaria की। Bulgaria के अंदर जो लोग Work permit लेकर जाना चाहते हैं, Work permit का प्राइस जो रहता है वो तीन लाख से लेकर पांच लाख के बीच में रहता है। बट कई एजेंट पांच छह लाख भी ले रहे हैं। वो डिपेंड करता है आप कौन से एजेंट के पास जा रहे हो और डिपेंड करता है आप कौन सी पोजीशन के लिए आप अप्लाई करने जा रहे हो। नॉर्मली अगर बेसिक लेवल की बात करें Bulgaria के अंदर, अगर आप हेल्पिंग की जॉब या कंस्ट्रक्शन हेल्पर की जॉब के लिए अप्लाई कर रहे हो तो आपकी मिनिमम जो सैलरी रहेगी यूएसडी डॉलर के अंदर ऑलमोस्ट आपको मिलती है, तो 500 यूएसडी डॉलर प्लस रहना खाना आपको जो है मिल जाता है। अगर कुछ अच्छे लेवल के ऊपर जा रहे हो, मान लीजिए किचन के अंदर जा रहे हो, आप शेफ की जॉब करने के जा रहे हो, तो वहां पर 600 से लेकर 800 डॉलर आपको सैलरी मिल जाती है। डिपेंड करता है आपके पास एक्सपीरियंस है या बिल्कुल फ्रेशर हो आप। तो ऐसे करके कुछ लेवल है वहां पर जॉब के लिए, बट बेसिक सैलरी 500 डॉलर आप मान लीजिए। कपल जाते हो, कपल के लिए भी काफी Work permit निकलते हैं Bulgaria के अंदर, तो हंड्रेड वन थाउजेंड डॉलर जो है कपल को भी मिलता है, रहना खाना बिल्कुल फ्री मिल जाता है। कंपनीज काफी अच्छी है वहां पर। बट अगर हम सोचे फ्यूचर के बारे में कि हम Work permit लेकर वहां पर जाएं, हम अपना फ्यूचर वहां पर सेट कर सकते हैं या नहीं कर सकते। देखिए, अगर आपके लाइक लालच नहीं है आपके दिल के अंदर कि मैं एक लाख दो लाख कमाना चाहता हूं, बहुत बड़ी अमाउंट कमाना चाहता हूं और बहुत जल्दी पाँच साल अपना पैसा जो है बहुत इकट्ठा करके इंडिया वापस चला जाऊं, फिर तो ऐसी कंट्री ये नहीं है। Bulgaria कंट्री नॉर्मल कंट्री है, फाइनेंशियल स्टेटस ठीक है वहां का, ठीक है। आप यहाँ वहां पर जाकर सिर्फ अपना खाने पीने का खर्चा जो आपको कंपनी पे कर देगी और पैंतीस से चालीस हजार अपना एवरी मंथ जो है सेव कर लोगे। तो अगर आप कंटिन्यूसली फाइव ईयर काम करते हो और तीस हजार आप सेव करते रहोगे तो आप उसको काउंट कर लीजिए, आप नियर अबाउट जो है पंद्रह से बीस लाख अपनी सेविंग कर लोगे पांच साल के अंदर। तो इतना ही है, इससे ज्यादा फ्यूचर नहीं होगा।
अब लोग पूछना चाहते हैं कि अगर हम वहाँ पर जाएं क्या हम अपनी फैमिली को बुला सकते हैं? बिल्कुल जी, आप अपनी फैमिली को भी बुला सकते हो, बट जब आपका Work permit लग जाएगा वहाँ पर आप जाओगे, 1 ईयर वहाँ पर काम करोगे, आफ्टर 1 ईयर वहाँ पर आप अपना टैक्स पे करोगे, कंपनी आपकी टैक्स पे करेगी। उस टैक्स के बिहाफ के ऊपर आप कंपनी से एक एनओसी लेटर लेकर अपनी फैमिली को भी बुला सकते हो। बट काफ़ी लोगों को इस चीज़ के बारे में मालूम नहीं है कैसे बुलाएं, तो वहाँ के लॉयर्स आपको हेल्प करते हैं, लॉयर की हेल्प लेकर आप अपनी फैमिली को बुला सकते हो, बट लॉन्ग टर्म के लिए नहीं बुला सकते क्योंकि आप भी खुद टीआरपी कार्ड पर ही रहते हो। तीसरा क्वेश्चन इसके ऊपर ये आता है कि अगर हम Bulgaria work permit का जो लेकर जा रहे हैं तो हमें वहां पर कितनी देर बाद पीआर मिलेगी या हम कितनी देर बाद अपना सिटीजन अप्लाई कर पाएंगे। तो सबसे पहले ये है कि जब आप Work permit आपका इशू हो जाएगा, आप Bulgaria जाएंगे, आपको वहां पर 3 से 4 महीने के अंदर टीआरपी कार्ड मिलेगा, टेम्परेरी रेजिडेंट परमिट। वो टेम्परेरी रेजिडेंट परमिट जो होगा वो एवरी ईयर आपको रिन्यू करना पड़ेगा। 5 साल आप उसको रिन्यू करेंगे, 5 ईयर के बाद आपके सारे डॉक्यूमेंट्स, आपके अकोमोडेशन के डॉक्यूमेंट्स, आपके जो भी जहां पर भी आप काम करते हो वो सारे डॉक्यूमेंट्स के बिहाफ के ऊपर आपको PR permanent resident permit apply करने का मौका मिलता है। ठीक है, वो permanent resident permit after 5 years, उस 5 साल के अंदर, फिर 5 साल जो आपकी, अ, रेजिडेंट परमिट रहेगा, जो आपका परमानेंट होगा, उस 5 साल के बाद आप जो है पासपोर्ट के लिए या सिटीजन के लिए अप्लाई कर सकते हैं। टोटल ओवरऑल टाइम पीरियड जो रहेगा वो 10 साल का रहेगा। अब सोचना है कि 10 साल तो बहुत बड़े हैं, इजी प्रोसेस क्या रहेगा। कई लोग ऐसे भी हैं जो सिंगल हैं, वहां पर जाएं और कोई ना कोई एजेंट वहां पर मिल जाते हैं, और बहुत ज़्यादा लड़के ऐसे भी हैं जो लाइक एक सेटलमेंट हो जाती है, गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड बन जाते हैं, ठीक है, बहुत अच्छी कंट्री है, तो ओपन माहौल है वहाँ पर। जब भी आप जाएंगे, अगर कोई आपको अपनी कोई गर्लफ्रेंड मिल जाती है तो उसके साथ अगर शादी करते हो तो आपका बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट में आफ्टर 3 ईयर्स आप वहाँ के सिटीजन हो जाओगे, वहाँ पर आप अपना पासपोर्ट अप्लाई कर सकते हो। बट उसके बाद कई ऐसे एजेंट बैठे हैं वहां पर शादी करवाने के लिए, तो आपसे 5000 यूरो ले रहा है, कोई 3000 यूरो ले रहा है, कोई 4000 यूरो ले रहा है, कोई 6000 ले रहा है। सो एस्टिमेट मानकर चलिए 3 टू 5000 यूरो के अंदर आप वहां पर शादी करके वहां के पेपर अपने अप्लाई कर सकते हैं। देन आप उस लड़की के साथ जर्मन के अंदर अपने पेपर अप्लाई कर सकते हैं या किसी और कंट्री के अंदर भी पेपर अप्लाई कर सकते हैं। तो ये सारा सिस्टम ओवरऑल रहता है, बट ये बोलने में ईजी लग रहा है आपको, बट थोड़ा सा करने में डिफिकल्ट रहेगा, आपको काफी ज्यादा प्रॉब्लम जो है फेस करनी पड़ती है। तो ये पॉसिबल है, हर एक चीज़ पॉसिबल है। Work permit के ऊपर जाकर आप शादी कर सकते हैं, शादी करने के बाद वहां के पेपर भी अप्लाई कर सकते हैं, कोई इशू नहीं है, ठीक है। तो ये सारा ओवरऑल छोटा सा प्रोसेस होता है Bulgaria का। Bulgaria कंट्री देखिए नॉर्मल कंट्री है, बहुत ज़्यादा पैसा नहीं है वहाँ पर, लोग अच्छे हैं, आप उनके साथ अच्छा अगर बिहेव करेंगे तो आपके साथ भी वो अच्छे रहेंगे। और काम की अपॉर्चुनिटीज़ की बात करें, वहाँ पर कंस्ट्रक्शन के काम काफ़ी ज़्यादा होते हैं और इंडियन हमारे ऑलमोस्ट कंस्ट्रक्शन वर्क के अंदर जाते हैं। फैक्ट्री वर्क, चिकन फैक्ट्री का काम बहुत ज़्यादा होता है वहाँ पर, डिलीवरी का काम काफ़ी ज़्यादा मिलता है Indians को। अभी तो काफ़ी ज़्यादा अपॉर्चुनिटीज़ है वहाँ पर, अभी यूरोपियन जितने भी हैं वहाँ पर काम करने के लिए अपॉर्चुनिटीज़ बहुत ज़्यादा है, क्योंकि Bulgaria के जो लोग हैं वो आगे शेंगेन जोन के अंदर जाकर काम करते हैं क्योंकि वहाँ पर पैसा ज़्यादा मिलता है। तो बुल्गारियन लोग वहाँ पर अपना काम नहीं करते, इसीलिए हमें नॉन यूरोपियन को वहाँ पर काम करना पड़ता है।
सो आई होप मैं भी आपके ओवरऑल सारे क्वेश्चंस कंप्लीट हो गए होंगे कि वहाँ पर फ्यूचर कितना को है, कितना पैसा आप कमा सकते हो, तीस से चालीस हज़ार रुपये आप अर्न कर सकते हो, ठीक है। और आपका जो फ्यूचर है वो नॉर्मल देख लीजिए, अगर फैमिली को लेकर जाना है तो लॉन्ग टर्म नहीं लेकर जा सकते, बट वहाँ पर शादी करने के काफ़ी ज़्यादा चांसेस हैं, बहुत ईजी हो जाएगी, ठीक है। और जो आपका रेजिडेंट परमिट रहेगा वो पहले पाँच साल के लिए टीआरपी रहेगा, आफ्टर फाइव ईयर्स आप पीआर के लिए अप्लाई करेंगे, उसके पाँच साल के बाद अपना सिटीजन के लिए अप्लाई करेंगे। सो टोटल दस साल लग जाएंगे। एंड अगर हम बात करें कि वहां से आगे कैसे जाया जाए, Bulgaria से आगे कैसे निकलें, तो उसके लिए मैंने आपको एक छोटी सी वीडियो पहले भी बनाकर बताई थी कि अभी भी बता रहा हूं, Bulgaria के अंदर आप Work permit लेकर जाएं, सिक्स मंथ वहां पर रहें, अपना टीआरपी कार्ड लें और धीरे धीरे ट्रैवल हिस्ट्री बनानी शुरू कर दें। बहुत ज़्यादा ईजी है आगे निकलना। और एक चीज़ और बताऊं, Bulgaria के टीआरपी कार्ड पर आप रोमानिया और साइप्रस दोनों कंट्री को ट्रैवल कर सकते हो बिना वीज़ा के, कोई भी वीज़ा नहीं लेना पड़ेगा। आप जस्ट वहां पर होटल बुकिंग और आपकी रिटर्न टिकट हो, दो कंट्री की ट्रैवल हिस्ट्री आपकी बन जाएगी आराम से, साइप्रस और रोमानिया। और साथ में आप सर्बिया भी ट्रैवल कर सकते हैं, बहुत इजीली वीज़ा मिल जाएगा। अब तो आपको मालूम है सर्बिया जो है ऑन अराइवल visa बंद हो चुका है, बट आपको रेजिडेंट परमिट होगा तो आपको हंड्रेड एंड टेन परसेंट आपको वहां का visa मिल जाएगा। तीन कंट्री ट्रैवल कर लीजिए एक बार, उसके बाद शेंगेन का visa आपको बिल्कुल आराम से लग जाएगा, तो फिर जैसे मर्जी ट्रैवल कर लीजिए। बट उसके बाद इतना ज़्यादा टाइम स्पेंड नहीं करना चाहते, सो एक जो मैं प्रमोट नहीं करना चाहता उसका नाम है डोंकी, ठीक है, मैं उसको प्रमोट नहीं करता। ये सिर्फ आपकी इन्फॉर्मेशन के लिए बता रहा हूँ कि वहाँ से डोंकी भी ईजी लग जाती है। वाया कार आप दूसरी कंट्रीज के अंदर ट्रैवल कर सकते हैं, आप उनके बॉर्डर क्रॉस कर सकते हैं, बट स्टिल मैं प्रमोट नहीं कर रहा, जस्ट आपकी इन्फॉर्मेशन के लिए आपको बता रहा हूँ। तो आई आप आई आई होप आपको जो पूरी इन्फॉर्मेशन मिल गई होगी Bulgaria के बारे में। अगर कोई क्वेश्चन रहता है तो प्लीज़ कमेंट करके बता दीजिए, मैं आपको कमेंट के अंदर रिप्लाई कर दूंगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर। वाहिगुरु जी का खालसा, श्री वाहिगुरु जी की फतेह।